सो, आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं हीरो की तरफ से आने वाली upcoming Hero Karizma XMR 210 CC की जो ये बाइक होने वाली है। 29 अगस्त को इंडिया में लॉन्च होने वाली है ऑफिशियली हीरो की तरफ से, और वही पुराने क्रेज के साथ karizma एक बार फिर आने वाली है और एक बार फिर ऋतिक रोशन जो है इसको मतलब ऐड कर रहे हैं, इस बाइक को प्रमोट कर रहे हैं। तो आज के वीडियो में अपन बात करने वाले हैं डिटेल में कि भाई क्या सब कुछ इस जो है क्या सब कुछ मिल जाएगा इस बाइक में आपको, किस बाइक को ये देने वाली है टक्कर, कितनी पावर होगी, क्या रखी जाएगी इस बाइक की प्राइस। तो डिटेल में वीडियो आने वाला है, वीडियो देखना पूरा एंड तक। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो फटाफट से चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा ताकि किसी भी तरह से बाइक से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों से मिस ना हो। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे बाइक के लुक्स और डिज़ाइन की। तो कंप्लीट एक फेयरिंग बाइक होने वाली है और इस बाइक की जो सीधी टक्कर है वो होने वाली है R S two hundred, K T M की R C two hundred, R one five, तो इन सब बाइक्स को जो है ये टक्कर देने वाली है। जैसा कि टीज़र में, जैसा कि इसके फोटोज़ देख के और टीजर वगैरह देख के पता लग रहा है तो फुल्ली फेयर्ड बाइक होने वाली है। साइड लुक काफ़ी इसका जो है अग्रेसिव रखा गया है, टैंक थोड़ा बड़ा साइज का होने वाला है और राइडर अग्रेसिव पोजीशन इस बाइक की आपको जो है देखने को मिलने वाली है। आगे चलते हैं यहाँ पे टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस में, तो 210 सीसी का single cylinder liquid cool engine आपको इस बाइक में देखने को मिल रहा है, जो कि जनरेट करेगा 23 bhp के आसपास की पावर और 18 Nm के आसपास का टॉर्क। 6 स्पीड का गियरबॉक्स आप लोगों को इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। तो इसकी जो टॉप स्पीड है वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है और बाइक की जो स्टेबिलिटी है वो भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। यहाँ पे ये बाइक आपको डुअल चैनल एबीएस के साथ देखने को मिल जाएगी। हालांकि इसके सिंगल चैनल एबीएस वाले वेरिएंट भी आएंगे, बट आपको जो है ये बाइक डुअल चैनल एबीएस के ऑप्शन के साथ भी देखने को मिलेगी। यहाँ पे बात करते हैं फ्रंट के लुक की, तो फ्रंट में कंप्लीट एलईडी सेटअप देखने को मिलने वाला है। एलईडी हेडलाइट विद एलईडी डीआरएल्स और इंडिकेटर्स भी आपको यहाँ पे एलईडी ही देखने को मिलने वाले हैं। बैकलाइट भी आपको यहाँ पे एलईडी में ही देखने को मिलेगी। स्प्लिट सीट के ऑप्शन के साथ ये बाइक आपको देखने को मिलने वाली है। बाइक को कंप्लीटली जो है एक रेसिंग बाइक की तरह बनाया जाएगा, जो कि यहाँ पे आपका काफ़ी अच्छा लुक तो देगी ही, पावर भी इस बाइक से आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। और बात करें अगर माइलेज की, तो हीरो की बाइक है, अच्छा माइलेज दे देती है। 40 अबव माइलेज इस बाइक से आप इजीली निकाल पाओगे। आगे चलते हैं यहाँ पे टायर साइज वगैरह की, तो टायर साइज वही रहने वाला है जो अभी आपको नई वाली वन सिक्सटी फोर वी में देखने को मिलता है, जो हीरो की एक्सट्रीम वन सिक्सटी फोर वी आती है उसी में जो टायर साइज देखने को मिलता है वही टायर साइज इसमें रखा जाएगा। ज़्यादा टायर साइज बड़ा नहीं दिया जाएगा। आई थिंक 130 सेक्शन का रियर टायर साइज और 100 सेक्शन का फ्रंट टायर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बाकी बात करते हैं इसके डिजिटल मीटर कंसोल की, तो डिजिटल मीटर कंसोल के फोटोज लीक हो चुके हैं और एक टीएफटी डिस्प्ले टाइप डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, जो कि कंप्लीट काफ़ी अच्छा लुक रख रहा है, कंप्लीट डिजिटल होने वाला है, टीएफटी डिस्प्ले होने वाला है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको इस बाइक में देखने को मिल सकती है, क्योंकि हीरो अपनी मोस्टली सभी बाइक्स में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दे रहा है। तो यार एक कंप्लीट बजट में धमाका होने वाला है हीरो की तरफ से और 29 अगस्त को इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगी। तो यार मुझे तो बाइक काफ़ी पसंद आई, अभी तक फोटोज़ वगैरह टीजर वगैरह देख के बाइक काफ़ी पसंद आई। बाकी बात करें इस बाइक की प्राइस की, तो इस बाइक की जो ऑन रोड प्राइस है वो ज़्यादा नहीं रहने वाली है। अंडर 2 लाख ये बाइक आपको ऑन रोड मिल जाएगी इंडिया में। 185 या 190 लाख के आसपास आपको ऑन रोड ये बाइक देखने को मिल जाएगी। इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं, फुल्ली फेयर्ड बाइक मिल रही है, मतलब रेसिंग ट्रैक के हिसाब से बाइक मिल रही है आपको। पावर भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। टॉप स्पीड की बात करें तो ईजिली 140 अबव इसकी टॉप स्पीड रहने वाली है। और बजाज की पल्सर आर एस 200, के टी एम आर सी दो सौ, आर वन फाइव, इन सबको सुजुकी की गिक्सर, सुजुकी जिक्सर 250, इन सबको काफ़ी अच्छी तरह ये बाइक जो है टक्कर देने वाली है। तो भाई मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस बाइक की लॉन्चिंग को लेके। बाकी आप COMMENT करके बताना कि लॉन्चिंग के बाद कितनी सक्सेस रहने वाली है आपके अकॉर्डिंग ये बाइक, और क्या ये इन बाकी सभी इन सेगमेंट की बाकी सभी बाइक्स को टक्कर दे पाएगी। तो बस यही था इस बाइक से रिलेटेड वीडियो। बाकी जैसे ही लॉन्च हो जाएगी शोरूम पे जाके अपन इसके रियल वीडियो भी बना देंगे, डिटेल वीडियो भी बना देंगे, टॉप स्पीड वगैरह के, माइलेज टेस्ट वगैरह के सारे वीडियो आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। तो हाल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time ride safe and always wear a good quality helmet. Good bye.